गाइस इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप कैसे आपके वार्लेस वाइफाई एराप्टर को मोनिटर मोर्ड पे सेट कर सकते हो गाइस हम लोग जानते हैं कि कोई भी डेटा पैकेट के अंदर सोर्स मैक एंड डेस्टिनेशन मैक होता है गाइस मैक एडरेस जो है वो है मीडिया एकसेस कंट्रोल गाइस बेसिकली हर एक नेटवाकिंग अंदर जो जो डिवाइस कनेक्टेड है हर एक डिवाइस के अंदर यूनिक मैक एडरेस होता है मालनी जे guys यहाँ पे client यह जो है यह router को कुछ packet भेजेगा तो उस packet के अंदर दो चीज़ होगा एक है source mac एंड दूसरा है destination mac जिसके थूँ उस packet को direct किया जाता है और receive किया जाता है तो guys इस data packet के अंदर दो mac address में इंसन है एक है source mac address मतलब वो कौन सा mac address से आ रहा है and destination mac address मतलब कौन सा mac address को वो भेज़ जाएगा तो यह जो data packet है यह दूसरा किसी भी client को नहीं मिलेगा and यह सिर्फ और सिर्फ router को ही मिलेगा क्योंकि इसमें जो destination mac है यह router का destination mac address है but guys कोई hacker अगर जो data packet transfer हो रहा है उसको copy करना चाहता है तो वो उस data packet को monitor करने के लिए वो उसका wireless wifi adapter में monitor mode को open करता है guys hacker basically monitor mode को open करके कोई भी network connection के अंदर जो data packet transfer हो रहा है उसको capture करता है यह जो data packet है guys इसका destination mac address router के mac address के साथ match करता है तो यह जो data packet है यह router के पास ही जाएगा hacker के पास नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पे hacker का mac address कुछ अलग है इसलिए guys hacker अगर यह जो data packet है इसको capture करना चाहता है तो वो उसके wireless wifi adapter में monitor mode को open करता है तो guys आपके wireless wifi adapter को monitor mode में set करने के लिए सबसे पहले आपको terminal को open करना पड़ेगा तो मैं अभी मेरा terminal open कर लिया तो मैं अभी देख लेता हूँ मेरा अभी जो wifi है यह अभी कौन सा mode पे set है तो मैं इसके लिए type करूँगा iwconfig इसको बद एंटर तो guys अभी आप यहाँ पे देख सकते हो WN0 जो मेरा wifi है यह अभी manage mode पे है इसके मतलब यह अभी दूसरा कोई भी packet को capture नहीं कर पाएगा तो इसको monitor mode पे set करने के लिए मैं यहाँ पे type करूँगा airmon hyphen ng उसके बाद space start उसके बाद wifi adapter का name WLand0 उसके बाद enter तो guys अभी यह monitor mode पे set हो रहा है तो guys अभी यह monitor mode पे set हो गया है तो अभी check कर लेते हैं फिर से iw config इसके बाद enter तो guys अभी आप यहाँ पे देख सकते हो यह जो mode है अभी यह monitor mode पे है तो guys आप यह भी देख लेना कि पहली इसका नाम था WLAN 0 अभी इसका नाम है WLAN 0 Mon तो guys ऐसे आप आपके wireless wifi adapter को monitor mode पे set कर सकते हो आपके आपके wireless